दोस्तों ओला इलेक्ट्रिक ने अपने पोर्टफोलियो में एक और वेरिएंट को ऐड किया, वो भी ओला S1X में। इनिशियल में two and three kilowatt hour battery pack थी। रिसेंटली उन्हें four kilowatt hour battery pack को इंट्रोड्यूस किया ओला S1X में। बट एक चीज बता दूँ, इसकी जो प्राइसिंग है one lakh nine thousand nine hundred ninety nine और इस प्राइस पॉइंट में मार्केट में इनका एक कॉम्पिटिटर है जिसकी गाड़ी का भी प्राइस सेम ही है, वो है Ather एनर्जी की Ather 450s। और पिछले दो वीडियो से हर कोई यही पूछ रहा है कि which one should we buy, Ola S1X four kilowatt hour battery pack और Ather 450s, दोनों में से कौन सा लेना सही है, क्योंकि दोनों की प्राइसिंग तो सेम है और कंपटीशन भी काफी तगड़ा है। तो चलो इसको थोड़ा सा क्लियर आउट करते, थोड़ा सा बाइफर्केशन करते कि किसमें क्या सही है। बात करते सबसे पहले बिल्ड क्वालिटी की, सबसे इंपॉर्टेंट मुद्दा है अभी के टाइम में। बिल्ड क्वालिटी की बात करते तो ओला की जो बिल्ड क्वालिटी है वो उतनी कुछ खास नहीं है और आए दिन इनके ट्विटर हैंडल पे शिकायतें देखने को मिलती है। किसी की गाड़ी में ये गैप तो किसी गाड़ी में वो गैप, किसी का साइड स्टैंड ढीला है तो किसी का ये दिक्कत है, किसी का वो दिक्कत है। दिक्कतें हमको काफी देखने को मिलती है और खासकर डिलीवरी के टाइम पे तो दिखता ही दिखता है। बाद में तो गाड़ी जब एक्सीडेंट हो जाती है उसका तो पूरा चकनाचूर हो जाती है गाड़ी। तो बिल्ड क्वालिटी उतनी कुछ खास नहीं है जितनी होनी चाहिए थी। साथ में इनका जो सर्विस है वो भी उतना कुछ वाव वाला फैक्टर नहीं है, क्योंकि सर्विस से आज तक काफी लोग नाराज है। कंपनी ने इसके सोल्यूशन के हिसाब से 400 की जगह 600 सर्विस नेटवर्क बना रहे हैं, but the thing is the 400 पे काम नहीं हुआ तो 600 पे हो पाएगा, वो भी देखने वाली बात है, वो तो आगे आने वाली बात है। एनीवेज देखा जाए तो ओला यहाँ पे थोड़ा सा पीछे हो जाता है in terms of build quality और आफ्टर सेल सर्विस। अब बात करते हैं Ather 450s। तो ये कंपनी काफी समय से इंडियन मार्केट में, ट्रस्ट मी, और इन्होंने जितना आर एन डी किया अपनी गाड़ी पे उतना शायद ही किसी कंपनी ने किया, क्योंकि समय काफी हो चुका है और इनकी जो बिल्ड क्वालिटी अच्छी है। अगर ओला के कंपेयर में बात करें तो यस, इनकी बिल्ड क्वालिटी अच्छी है, ट्रस्ट मी, बहुत अच्छी बिल्ड क्वालिटी है। सेकंड, इनका जो सर्विस है वो भी अच्छा है। नेटवर्क ज्यादा बड़ा नहीं है जैसे ओला का 400 600 इतना नहीं है, छोटा नेटवर्क है, बट सब जगह काम अच्छा खासा होता है। कहीं कहार ऊंच नीच होती है। इवन आईसी इंजन में देखोगे तो होंडा जैसी कंपनी में भी होता है, उनकी गाड़ी इतनी ज्यादा बिकती एक्टिवा, उसके बावजूद भी उनका सर्विस उतना कुछ खास नहीं है, ठीक ठाक है, काफी लोग परेशान होते हैं वहां पे भी। तो उस हिसाब से देखा जाए तो Ather वैसा ही है, मतलब क्वालिटी अच्छी है लेकिन एकदम वाव नहीं बोल सकते। बट ओला के कंपेयर में इनकी सर्विस भी अच्छी है, बिल्ड क्वालिटी भी अच्छी है। तो बिल्ड क्वालिटी के हिसाब से यस Ather बेटर हो जाता है। शेप के बारे में बात करते हैं तो ओला थोड़ा राउंडिश टाइप का, और राउंडिश टाइप अच्छा भी होता है, बोलो क्यों, कोई भी चलाए उस पर सूट कर जाता है। Ather क्या है, थोड़ा स्पोर्टीनेस की तरफ है, ज्यादा स्पोर्टीनेस देखने को मिलती है। हालांकि ये जो चीजें बात कर रहा हूं ना, ये एक पर्सनल ओपिनियन के हिसाब से रहता है कि अगर मेरे को ये गोल गोल टाइप की गाड़ी पसंद आ रही है तो मैं वैसा ले लूंगा, अगर मुझे शार्पर टाइप की लग रही है तो मैं वो ले लूंगा। डिपेंड करता है कि आपका टेस्ट कैसा है, मेरे टेस्ट से कुछ फर्क नहीं पड़ता इसमें। तो गोलाई है एक में और एक में शार्पनेस है, बस इतना ही है। अब सीधे बात करते हैं मोटर की, यहां सबसे बड़ा डिफरेंशिएशन हो जाता है। ओला में मिलता है BLDC motor, trust me, BLDC motor 1,10,000 में। Ather आपको प्रोवाइड कर रहा है पीएमएसएम मोटर। हालांकि ओला में आपको पावर मिलता है 2.7 किलोवाट का मिनिमल एंड 6 किलोवाट का पीक पावर आउटपुट, और बीएलडीसी मोटर में पावर आउटपुट थोड़ा बेटर होता है बिकॉज उसमें ज्यादा टॉर्क होता है as compare to PMSM motor. और वही हम Ather की बात करते हैं तो 3.3 किलोवाट का नॉमिनल पावर है एंड 5.4 का आपको पीक पावर देखने को मिलता है। तो ओवरऑल देखेंगे तो दोनों गाड़ियों में पावर ठीक ठाक है, ज्यादा समझ में नहीं आएगा। हालांकि एक चीज बता दूं, पीएमएस मोटर आपको ज्यादा लाइफ प्रोवाइड करता है उस मोटर की। बीएलडीसी की जो लाइफ होती है वो हल्की सी कम होती है। दोनों ही गाड़ियों का जो लाइटिंग सिस्टम है वो सेम है, मतलब एलईडी सेटअप है, बट ओला में आपको डुअल प्रोजेक्टर एलईडी हेडलैम्प मिलता है जो कि एक्चुअल में थोड़ी विजिबिलिटी अच्छी प्रोवाइड कर देता है। अब बात करते हैं इंस्ट्रूमेंटेशन की, तो यहाँ पे ओला का जो इंस्ट्रूमेंटेशन है वो भी डिजिटल है और Ather का भी डिजिटल है, बट ओला का जो डिजिटल इंस्ट्रूमेंटेशन है वो काफी छोटा है, बहुत छोटा है, वो है 4.3 इंच का और यहाँ पे कोई भी ब्लूटूथ कनेक्टिविटी नहीं है। Ather की इसमें देखोगे तो Ather 450S में आपको मिलता है डीप व्यू टेक्नोलॉजी, यानी उसमें डिजिटल इंस्ट्रूमेंटेशन है वो 7 इंच का है, turn by turn navigation, Bluetooth connectivity and trust me एकदम कड़क धूप में, एकदम धूप के नीचे भी आपको वो डिस्प्ले प्रॉपरली दिखता है, इतना सही डिस्प्ले है। तो यहाँ पे भी अगेन Ather आगे बढ़ जाता है, मोटर में भी Ather आगे बढ़ जाता है। अब आती है मेन चीज जहां पे गेम पलटता है, वो है बैटरी। बैटरी यहाँ पे ओला में 4 किलोवाट आवर बैटरी है और यहाँ पे जो रेंज है आईडीसी रेंज 190 है, रियल वर्ल्ड रेंज जो उनके वेबसाइट पर लिखा है 167 किलोमीटर। वही अगर मैं बात करता हूँ Ather एनर्जी की, तो यहाँ पे आपको मिलता है 450S में 2.9 किलोवाट आवर की बैटरी पैक। हालांकि इसमें रेंज है 115 किलोमीटर और ये ट्रू रेंज है, कंपनी क्लेम करती है, बट गिरी से गिरी हालत में आपको 100 तक आराम से मिल जाएगा। और यहाँ पे आपको कोई टीएफटी स्क्रीन नहीं है तो ज्यादा पावर कंजप्शन भी नहीं होता, इस कारण से इसमें रेंज थोड़ा सा ज्यादा भी है। तो ओवरऑल देखेंगे बैटरी के हिसाब से ओला की गाड़ी यहाँ पे बहुत आगे निकल जाती है, बहुत, और Ather काफी पीछे रह जाता है। तो ऐसे में देखा जाए तो यस ओला आगे है। अब आती है बात टॉप स्पीड की। दोनों ही गाड़ियों में 90 किलोमीटर पर आवर की टॉप स्पीड दी गई है। एंड बूट स्पेस की बात करते हैं तो यहाँ पे ओला हमेशा से विन है, क्योंकि ओला का बूट स्पेस मेरे को खुद को भी बहुत पसंद है, बहुत स्पेस है, भरते चले जाओ भरते चलाओ, इतनी जगह है। तो ओला में मिलता है 34 लीटर का आपको बूट स्पेस और वही Ather में मिलता है जस्ट 22 लीटर, काफी कम हो जाता है यहाँ पे देखा जाए तो। तो यहाँ पे ओला का जो अंडर सीट स्टोरेज है वो बहुत बेहतर है और साथ में अभी तो फ्लैट फ्लोर बोर्ड हो चुका है तो वो तो कोई रीजन बचा ही नहीं है अब तो। अब दोनों सेम प्लेटफॉर्म पे ही है, सेम जगह पे है। नेक्स्ट जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इतनी ज्यादा स्पीड है तो उसको रोकने के लिए भी तो कुछ होना चाहिए, ब्रेकिंग सिस्टम। तो ओला का जो ब्रेकिंग सिस्टम है वो है ड्रम ब्रेक। यस, वो ड्रम ब्रेक सेटअप पे चल रही है। Ather की 450S में मिलता है dual disc front and rear में डिस्क ब्रेक है। ट्रस्ट मी Ather में आपको काफी तगड़ी ब्रेकिंग देखने को मिलेगी, ओला में नहीं मिलेगी। देखो बीएलडीसी मोटर है, ठीक है, पावर भी काफी अच्छा है, बट उस हिसाब से ब्रेकिंग भी थोड़ी सी और बेटर होनी चाहिए। एटलीस्ट फ्रंट में इनको डिस्क ब्रेक देना चाहिए था 1,10,000 में, वो भी नहीं दिया इन्होंने। ये तो बात होगी पूरी गाड़ी के बारे में कि भैया क्या क्या है क्या क्या नहीं है, ये सारी चीजें बता दी जो एक्चुअल में मेजर मेजर डिफरेंस है। बट जो एक पॉइंट है जहां पे अगेन ओला आगे निकल जाती है वो है इनकी बैटरी वारंटी। रिसेंटली इन्होंने अनाउंस किया है कि 8 साल की वारंटी मिलेगी और 80,000 किलोमीटर, वो भी स्टैंडर्ड है, कोई एक्स्ट्रा पैसा आपको पे ही नहीं करना, मतलब उसी प्राइस में, ex-showroom price में आपको 8 साल की वारंटी और 80,000 किलोमीटर की आपको वारंटी मिलती है, जो कि एक इंसान को वो टेंशन फ्री कर देती है आठ साल के लिए। कुछ भी हो, बैटरी केमिस्ट्री कुछ भी हो, अगर पाँच साल में भी खराब हो जाती है तो कंपनी उसको चेंज करेगी, क्योंकि पॉलिसी ही ऐसी है। ऐसे में आठ साल तक का जो टेंशन है वो टोटली खत्म हो जाएगा आपको गाड़ी के ऊपर। आपको सिर्फ चार्ज करना है, गाड़ी चलाना है, खराब हुआ कुछ भी हुआ सीधे सर्विस सेंटर जाओ, बैटरी की ऐसी ऐसी दिक्कत है वो चेंज कर देंगे और आपको मिल जाएगा। Ather में आपको मिलती है थ्री ईयर्स की warranty and thirty thousand kilometre की। ओवरऑल देखोगे दोनों गाड़ियों में, कंक्लूजन की बात कर रहा हूं यहाँ पे पूरा ध्यान से सुना, ये चीज बिल्कुल मत मिस करना। देखो ओला में सिर्फ बैटरी वाला पार्ट है ना, वहां पे ही आपको प्लस पॉइंट दिख रहा है, बाकी कहीं पे भी प्लस पॉइंट नहीं है। ओला की इसमें बैटरी बड़ी है, रेंज ज्यादा है और बैटरी वारंटी ज्यादा है। वही Ather में ये तीन ही चीज कम है, बाकी सारी चीजें अच्छी क्वालिटी, अच्छा लुक, मोटर काफी अच्छा है, पीएमएस मोटर है, बेल्ट ड्राइव है, यानी देखा जाए तो उसमें बहुत सारी चीजें अच्छी है। इवन जो इंस्ट्रूमेंटेशन है वो भी काफी बेटर है। तो ओवरऑल देखोगे तो Ather भी अच्छी है, बट अगर आपको रेंज की तरफ जाना है, एक्चुअल आपका फोकस रेंज है और आठ साल तक फ्री होना चाहते हो, देन ओला जरूर ले लेना। और आप सोच रहे हो कि हाँ एक साल बाद ही मेरे को kit kit fit fit after sale service पे फोकस करना पड़ रहा है, कहाँ पे इसका सर्विस नेटवर्क भागना पड़ रहा है, अगर ये सारी चीजें किट किट नहीं चाहिए देन आप Ather की तरफ जाइए, क्योंकि Ather काफी पुरानी कंपनी है और उन्होंने बहुत आर एन डी किया है अपनी गाड़ियों को यहां तक लाने के लिए। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि कौन सा लेना है, बट मैं पहले बता देता हूँ Ather तभी लेना जब आपका रेंज का काम नहीं है। अगर रेंज का काम है देन ओला की तरफ ही जाना, देन ओनली जाना, नहीं तो Ather सही गाड़ी है। अगर आपके रन हंड्रेड किलोमीटर है पर डे, उससे ज्यादा नहीं है तो, अगर उससे ज्यादा है तो then you should definitely go for Ola electric. तो दोस्तों आज के वीडियो बस इतने था। Thank you so much for watching this video. चलो तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय बाय।